नमस्कार, मैं हूं प्रवीण और आप सभी का स्वागत है NewsClick के शो डेली राउंडअप में। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य खबरों पर। हमारी पहली खबर में हम बात करेंगे दिल्ली की, जहां पर जद्दोजहद के बाद किसान पहुंचे जंतर मंतर। भारी सुरक्षा के बीच शुरू की किसान संसद। आयकर विभाग ने Dainik Bhaskar मीडिया समूह के कई परिसरों पर मारे छापे। पेगासस कांड सूची में अब दलाई लामा के करीबियों के नंबर। और आखिर में हम बात करेंगे कोरोना अपडेट की। देश में आज दूसरे दिन भी एक्टिव मामलों में 2000 से अधिक की बढ़ोतरी। केंद्र के 3 नए कृषि कानूनों का विरोध कर रहे किसानों का एक जत्था काफी मशक्कत के बाद जंतर मंतर पहुंचा। भारी सुरक्षा तैनाती के बीच उन्होंने आज से किसान संसद शुरू की। दिल्ली के उपराज्यपाल अनिल बैजल ने 9 अगस्त तक अधिकतम 200 किसानों को प्रदर्शन की विशेष अनुमति भी दे दी है। 200 किसानों का एक समूह पुलिस की सुरक्षा के साथ बसों में सिंघू सीमा से जंतर मंतर पहुंचा। हालांकि कुछ किसान नेताओं ने पुलिस पर उनके कार्यक्रम को देर करने के लिए बार बार चेकिंग के नाम पर रोकने को लेकर आपत्ति भी जताई है। किसानों को 11 बजे से शाम 5 बजे तक विरोध प्रदर्शन करने का कार्यक्रम है। देखिए वरिष्ठ पत्रकार भाषा सिंह की यह रिपोर्ट।
जसवीर जी, आप बहुत लंबे समय से जुड़ी हुई हैं, बहुत बार आपसे मुलाकात हुई है हमारी टीकरी बॉर्डर में। आज किसान संसद से क्या हासिल हो रहा है?
देखिए, 8 महीने से जो किसान बैठे रोड पर बोल रहे थे कि हमारी बात सुनो, हमारे मतलब इन कानूनों को रीपील करो, सरकार सुनने को तैयार नहीं है। और मैं कहूँगी कि सरकार के लिए बहुत शर्मनाक बात होनी चाहिए कि आज किसानों ने पैरेलल संसद की है। और देखने में ये छोटा लगे कोशिश एक, लेकिन इसका असर बहुत बड़ा जाएगा। पूरी दुनिया में चर्चा होगी कि किसानों की बात नहीं सुनी जा रही और वो पैरेलल संसद कर रहे हैं। और किसानों ने शुरुआत कर दी कि कारपोरेट लूट नहीं चलेगी। आज संसद के बाहर बात हो रही है, कल को अंदर भी होगी। और हमने किसान आंदोलन के प्रेशर से वोटर्स विप जो जारी किया है और जो भी हमारे नुमाइंदे अंदर चुन के गए हैं सो कॉल्ड, वो अंदर भी बात उठा रहे हैं।
जी, एक चीज़ जो जाननी थी कि किसान आंदोलन को बिल्कुल सरकार नकार रही है, आज आप लोग यहाँ पर आए हैं, क्या लगता है सरकार देखेगी या मीडिया देखेगा, क्या होगा इस किसान संसद से?
आप देख लो, पीछे साल नवंबर में 26 और 27 को हमने पार्लियामेंट में जाने के लिए परमिशन मांगा था और हमने वो परमिशन हमको मिला नहीं। और अभी 8 महीना इसी के वजह से हमको बॉर्डर में बैठना पड़ा। लाखों किसान इसमें आए और कोई दुनिया में सोचा नहीं था, भारत में भी कोई सोचा नहीं, खुद हम भी नहीं सोचा था कि किसान में इतना ताकत है, किसानों का बाजू में इतना ताकत है कि वो 8 महीने तक ये आंदोलन चलाएगा।
अभी आप जंतर मंतर पे हैं, वैसे आपने टीकरी में पूरा का पूरा संस्थान खोल रखा है, क्या लग रहा है किसान से इतना डर क्यों हो रहा है सरकार को?
हाँ, क्योंकि किसान बोल रहा है। लोगों को लगता था जो किसान है वो अनपढ़ है, जो दिखाया जाता था उनको ये नहीं मालूम कि किसान का बेटा डॉक्टर भी है, इंजीनियर भी है, PhD भी है और किसान खुद भी ये सब है। सो पहले हम किसान हैं, बाद में हम ये सब कुछ हैं। तो अब उस चीज़ से डरते हैं कि दुनिया को ये मालूम पड़ जाए ये बात। ये लोग तो इंग्लिश भी बोल लेते हैं, ये समझ भी लेते हैं, क्योंकि उन्होंने तो दिखाया था ना, इनको मालूम ही नहीं है ये तीन कानून क्या है। अब हम उनको दिखा रहे हैं कि हमको सब कुछ मालूम है, हम सब कुछ जानते हैं। ये बस यही दिखाने आए थे आज।
आज इतनी मुश्किल क्यों हुई, इतनी ज़्यादा पुलिस है, क्या लगा आपको आते समय यहाँ?
आते समय तो बहुत ज़्यादा पुलिस इकट्ठी हो गई थी, आगे पीछे सायरन्स के साथ गाड़ियां चल रही थी। हमारी गाड़ी भी ख़राब हो गई, पता नहीं वो ख़राब दी गई थी या कैसे था। सिस्टम बहुत टाइट था और गाड़ियों की चेकिंग बस में चढ़ के, मतलब ऐसे पुलिस वाले चेकिंग कर रहे थे जैसे हम बम लेके आए हुए हैं। तो वो माहौल बहुत ही अलग था और कंट्रोल करने की, डराने की, बरगलाने की कोशिश थी, बट वो कामयाब नहीं हुई।
ये बताइए कि इतना अभी भी क्यों डरी है सरकार, जबकि एक तरफ वो बोलते हैं कि कोई दिक्कत नहीं है, संसद में बोला कि किसानों से बात हो रही है, सब कुछ हो रहा है, फिर इतना डर क्यों?
झूठ बोल रही है सरकार संसद में। किसानों से बातचीत के लिए हम लोग तो कंडीशन लगा रही है सरकार कि ये कंडीशन हो, ये कंडीशन हो, अनकंडीशनल बात हो। बात करने से एसकेएम कभी भी पीछे नहीं हटा है, पहले भी और अब भी। ये बात एक तो मैं ये कहना चाहता हूँ। दूसरा बात, सरकार डरी क्यों हुई है? बेसिकली सरकार कॉरपोरेट के हाथ में है। सरकार एक ऐसी रोड बिछाना चाहती है इस देश की खेती और अनाज के क्षेत्र में जिसमें घोड़े घोड़े जो दौड़ेंगे उसकी सवारी मल्टीनेशनल्स करेंगी, जो अग्रेरियन बिजनेस की बड़ी मल्टीनेशनल्स हैं वो करेंगी, और इस देश की खाद्यान्न सुरक्षा को ख़त्म कर देंगी, अनाज पे मोनोपोली बनाएंगी, इससे इन्फ्लेशन बढ़ेगा, महंगाई बढ़ेगी और किसानों की ज़मीन छीनेगी, क्योंकि खेती का कॉरपोरेटाइजेशन करने जा रहे हैं। और इस देश में छोटा सीमांत किसान, दरमियाना किसान बड़ी गिनती में है, उससे छीनेंगे ये सर।
आयकर विभाग ने कर चोरी के आरोपों में मीडिया समूह Dainik Bhaskar के विभिन्न शहरों में स्थित परिसरों पर बृहस्पतिवार को छापे मारे। आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि छापेमारी भोपाल, जयपुर, अहमदाबाद और कुछ अन्य स्थानों पर की जा रही है। विभाग या उसके नीति निर्माण निकाय से किसी तरह की आधिकारिक जानकारी नहीं मिली है, लेकिन आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक यह कार्रवाई विभिन्न राज्यों में संचालित हिंदी मीडिया समूह के प्रवर्तकों के खिलाफ भी है।
एबीपी न्यूज की खबर के अनुसार रात 2:30 बजे के बाद से Dainik Bhaskar के कार्यालयों पर यह छापेमारी की जा रही है। पूरा सर्च ऑपरेशन दिल्ली और मुंबई टीम के द्वारा संचालित किया जा रहा है। इस छापेमारी में 100 से ज्यादा अधिकारी कर्मचारी शामिल हैं। विपक्षी दलों और प्रगतिशील वर्ग ने इसे सरकार से सवाल करने वाली और मुखर पत्रकारिता पर हमला करार दिया है। आइए सुनते हैं इस पर क्या कहना है वरिष्ठ पत्रकार अभिसार शर्मा का।
जो सत्ता से सवाल करेगा उस पर प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी की रेड मारी जाएगी, इनकम टैक्स की रेड मारी जाएगी, उसे परेशान किया जाएगा, उसे आपकी पालतू मीडिया के जरिए बदनाम किया जाएगा। इस सरकार को सिर्फ ये आता है, इसके अलावा कुछ नहीं आता है। आज की जो बड़ी खबर मैं आपको बोल के लब आजाद है तेरे में बताने वाला हूं दोस्तों, वो ये कि Dainik Bhaskar, वो अखबार जिसने कोरोना की दूसरी लहर में भारतीय जनता पार्टी की धज्जियां उड़ा दी थी, उन्हें सही मायने में एक्सपोज किया था, उस पर इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं इनकम टैक्स के छापे चल रहे हैं। बात वहां नहीं रुकी, बेशर्मी की तमाम हदों को पार कर लिया गया है दोस्तों। Dainik Bhaskar के अलावा भारत समाचार, जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित एक न्यूज चैनल है, वो एकमात्र न्यूज चैनल जो मुख्यमंत्री आदित्यनाथ से सवाल करता है, उस पर भी रेड मारी जा रही है। सबसे पहले मैं आपको ये तीन तस्वीरें दिखाना चाहता हूं दोस्तों। ये तीन तस्वीरें एक एक करके आपके स्क्रीन पर आ रही हैं। इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि भोपाल में Dainik Bhaskar के दफ्तर पर इनकम टैक्स जो है वो रेड मार रही है। मैं आगे आपको बताऊंगा कि Dainik Bhaskar ने किस तरह से किसी की पूंछ पर पांव रख दिया था। हालांकि इस शब्दावली का मुझे इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। सिर्फ उनका एक ही गुनाह था कि उन्होंने पत्रकारिता की, वो पत्रकारिता जो यहां पर हम न्यूज़क्लिक में भी कर रहे हैं। मैं आपको बतलाना चाहूंगा दोस्तों कि यह सरकार आखिर Dainik Bhaskar से क्यों बौखलाई हुई है। मैं एक एक करके उनके पहले पन्ने को आज आपके सामने पेश करने वाला हूं। उसी तरह से मैं आपको बताऊंगा कि भारत समाचार ने भी किस तरह की दिलेर पत्रकारिता की। मगर सबसे पहले दोस्तों मैं आपको Dainik Bhaskar का यह वीडियो दिखाना चाहता हूं। इन्होंने यह बताया है इस वीडियो के जरिए कि काशी के अंदर किस तरह से लाशें जल रही थी, कोरोना की दूसरी लहर में हालत कितने भयानक थे वहां पर। आप इसकी एक छोटी सी झलक देखिए, फिर आप समझ जाएंगे कि यह सरकार उनसे क्यों नाराज थी। देखिए,
यहाँ पर एक जलाने की कोई व्यवस्था कर।
इतनी ज्यादा लाशें आई, इतनी ज्यादा लाशें आई।
जहां तक नजर जाती है वहां गंगा किनारे रेत में दफन शव नजर आते हैं। उन्नाव, कानपुर, कन्नौज और रायबरेली के बाद ये तस्वीरें हैं संगम नगरी प्रयागराज की। यहाँ गंगा किनारे रिंगवेरपुर घाट में हजारों लाशें दफन हैं। अप्रैल में मौतों का आंकड़ा बढ़ा तो लकड़ियों के दाम भी बढ़ गए। लोगों ने शवों को दाह संस्कार की जगह दफनाना शुरू कर दिया।
दरअसल इस सरकार को दिक्कत थी Dainik Bhaskar के एनालिसिस से। वो जिस तरह से कोरोना की सही तस्वीर देश के सामने ला रहा था, जिस तरह से पेगासस के जरिए पत्रकारों की, विपक्ष के नेताओं की जासूसी हुई, वो तस्वीर जो Dainik Bhaskar लगातार सामने ला रहा था, इस सरकार को उस बात से दिक्कत थी। अब एक एक करके दोस्तों मैं आपको बतलाने वाला हूं Dainik Bhaskar ने किस तरह से अपने अखबार के जरिए इस सरकार के कामकाज की पोल खोल दी। सबसे पहले आपके स्क्रीन पर डेटा गड़बड़ है, अब भी उतनी मौतें जितनी तब हो रही थी जब शमशान में वेटिंग थी, अस्पताल फुल थे। इस तरह से Dainik Bhaskar ने बाकायदा अलग अलग शहरों में इस ग्राफिक के जरिए, इस तस्वीर के जरिए बताया कि हालत कितनी खराब है। अब देखिए Dainik Bhaskar का पहला पन्ना, सरकार के मौत के आंकड़े झूठे हैं, जलती चिताएं सच बोल रही हैं। और यह तस्वीर बता रहे हैं वो मध्य प्रदेश की। अब आपके सामने दोस्तों उत्तर प्रदेश की तस्वीर, शर्मसार हुई गंगा, गंगा की पवित्र धारा में बहकर वो मृत आत्माएं तो पवित्र हो गईं, लेकिन कोरोना में मौतों का आंकड़ा छुपाने के मैनेजमेंट में गंगा किनारे बसे जिलों के अधिकारी चंगा सी का सर्टिफिकेट लेने के चक्कर में सब भूल बैठे। दरअसल सरकार को Dainik Bhaskar से क्या दिक्कत थी, मैं वो आपको बताना चाहता हूं। दरअसल Dainik Bhaskar एकमात्र वो अखबार था जो जासूसी प्रकरण पर एक एक तस्वीर आपके सामने पेश कर रहा था। जी हां, मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि पेगासस सॉफ्टवेयर के जरिए 40 पत्रकारों, इसके अलावा विपक्ष के कई नेताओं जैसे कि राहुल गांधी, प्रशांत किशोर, अभिषेक बनर्जी और कई वकीलों, सुप्रीम कोर्ट जजेस, उन तमाम लोगों की फोन्स को हैक किया गया, उनकी जासूसी की जा रही थी। यह तस्वीर Dainik Bhaskar ने आपके सामने लाई। मगर जो चीज सबसे ज्यादा इस सरकार को खल गई थी दोस्तों, वो ये तस्वीर है। Dainik Bhaskar ने अपनी इस खबर में यह बताया कि जासूसी का इतिहास मोदी और अमित शाह का पुराना है। इस खबर में बताया गया कि किस तरह से अमित शाह और मोदी एक लड़की की जासूसी करवा रहे थे। अब क्यों करवा रहे थे वो तो हम नहीं जानते। इस खबर का जिक्र Dainik Bhaskar ने भी किया था, सिर्फ 2 दिन पहले की बात है। और इत्तेफाक देखिए, आज उनके दफ्तरों पर रेड मार दी गई।
पेगासस स्पाईवेयर का इस्तेमाल कर दुनिया भर में हुई जासूसी के मामले में हालिया रिपोर्ट के अनुसार दलाई लामा के करीबी सलाहकारों के भी नंबर टैप किए गए नंबरों की सूची में शामिल हो गए। यह नंबर NSO group की क्लाइंट सरकारों के लोगों ने टैप किए थे। The guardian में छपी खबर के अनुसार जांच में कई हद तक यह बात साफ होती है कि इन नंबरों की जासूसी भारत सरकार द्वारा की गई थी। कथित तौर पर दिल्ली से सेलेक्ट किए गए अन्य नंबरों में तिब्बत की सरकार के राष्ट्रपति लोबसांग संगाय, एक अन्य बौद्ध नेता ग्यालवोंग करमापा के स्टाफ और भारत के एक्साइल्ड समूह के अन्य कार्यकर्ताओं के नंबर भी शामिल हैं।
NSO द्वारा बनाया गया पेगासस क्लाइंट को किसी के भी फोन के कॉल, मैसेज और लोकेशन जानने की अनुमति देता है। तिब्बत के लोगों ने पुष्टि करने के लिए अपना फोन तो किसी को नहीं दिया, मगर टेक्निकल एनालिसिस में 10 अन्य मोबाइल की जांच से साफ हुआ है कि यह जांच भारतीय क्लाइंट ने करवाई है और उन मोबाइल में पेगासस से संबंधित सबूत मिले हैं। संसद के मानसून सत्र का आज तीसरा दिन था। आज ही किसानों का प्रदर्शन भी शुरू हुआ। संसद में पेगासस जासूसी मामले के खिलाफ आज भी विपक्ष का विरोध जारी रहा। विपक्ष दलों के सांसदों के विरोध और संसद में हुए हंगामे की वजह से सदन को पहले 12 बजे तक, उसके बाद 4 बजे तक स्थगित कर दिया गया। जब IT मंत्री पेगासस मामले पर बयान देने के लिए खड़े हुए, टीएमसी सांसदों ने विरोध किया और पन्ने फाड़ने शुरू कर दिए। एक अन्य खबर में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा विज्ञापन पर अथाह पैसा खर्च करने का खुलासा हुआ है। न्यूज लॉन्ड्री द्वारा दायर की गई एक आरटीआई के जवाब में यह साफ हुआ है कि उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने साल 2020 के अप्रैल से 2021 के मार्च तक विज्ञापन पर 160 करोड़ रुपए खर्च किए हैं। आपको याद हो कि यह वही समय था जब उत्तर प्रदेश समेत पूरे देश में Coronavirus के शिकार मरीज अस्पतालों, दवाइयों, स्वास्थ्य सुविधाओं की कमी की वजह से अपनी जान गंवा रहे थे। और आखिर में हम बात करेंगे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज गुरुवार यानी 22 जुलाई को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 41,383 नए मामले दर्ज किए गए हैं और 507 मरीजों की मौत हुई है। महाराष्ट्र में आज फिर 165 मरीजों की मौत हुई, वहीं केरल में 105 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित 38,652 मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में 2,224 मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर 3,12,57,720 हो गई है, जिनमें से अब तक 4,18,987 लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित 97.34% यानी 3,04,29,339 मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर 1.31% यानी 4,09,394 हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की 41,78,51,151 डोज दी जा चुकी है, जिनमें से 22,77,679 वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। NewsClick के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। NewsClick देखने के लिए शुक्रिया।